हनुमान, अब तुम्हें आत्मलिंग तो प्राप्थ हो गया, इन्टों पूजा के लिए सबसे आवश्य ग्वस्तू, बेलपत्र एकत्रित आवश्य कर लेना बेलपत्र? क्यों माता? बेलपत्र? प्रभू को सबसे अधिक प्रिय है, इनके एक बिना की गई पूजा अपूर्ण होती है अता, अपने भोले बाबा को सीक्र प्रसंद करना है तो बेलपत्र लेना ना भूलना क्योंकि बेलपत्र की उत्पत्ती देवी लक्ष्मी के कारण इस संसार में हूँ किन्तु हो सके तो आप ही मेरी जिग्या साथ शांत करें बताएं क्या हुआ था, क्यों बेलपत्र का इतना महत्व है तो सुनो हनुमान, देवी लक्ष्मी विष्णु जी को प्रिये तो है ही किन्तु फिर भी, एक समय उन्होंने विष्णु देव से वर्दान मांगा कि वे सदैव आपके हिर्दय में वास करना चाहती है सुवामी, मुझे वर्दान दीजिया ना, कि मैं आपकी सेवा तो करती रहूँ किन्तु आपके रिदय में वी, मेरा ही बार सदैव रहे प्रिये, आपको ये वर्दान तो मात्र प्रभू भूले नाथ की दे सकते हैं भूले नाथ? किन्तु सुवामी, मुझे तो आपके रिदय में रहना है फिर भूले नाथ से वर्दान क्यों मांगू? क्योंकि अनन्स काल से ही, मेरा रिदे उनकी भक्ति में ही लीन है अतर, मेरा रिदे इसमें तुम भी भस्ती हो मुझसे अधिक भोले नात का है पस्पित, तेवी लक्षमी, तेवेश्वर को प्रसन्य करने के लिए क्यालाश परवत के अंचल में स्थित, एक भफ्य मंदिर में आकर हवन पूजन आदी करने लगी ओम नमस्षिवाया, ओम नमस्षिवाया, ओम नमस्षिवाया, ओम नमस्षिवाया, ओम नमस्षिवाया कि निर्जल निराहार हवं पूजन कटी रही नेद्राकाभी त्या कर दिया था उन्हुलीë ओो हब नमश शिवाया- ओो नमश शिवाया- ओ नमश शीवाया item व Nous सिस्थ वाfiction नमेश चहस्त्रों वर्ष्टों तक चला। सिंतु देवी लक्ष्मी ना तो क्लान्थ हुई और ना ही फूजा से उठी। बड़ी ही कठोर तपस्या की है माता लक्ष्मी ने। फिर क्या हुआ माता। फिर हनुमान इस घोर तप को और प्रगार बनाने के लिए तेवी लक्ष्मी अपने अंग काटकर अगनी में आहूती देने लगी। और तब उनके घोर तप एवं वलिदान के फल सरुप तेवेश्वर ने उठेट दर्शन दिये। तेवेश्वर के दर्शन मात्रों से ही तेवी लक्ष्मी की काया पूर्वबत सुन्दर हो गई। प्रणाम प्रभू। आपके इस कठोर तपस्या से मैं प्रसन हूँ देवी लक्ष्मी कहिए क्या वर्दान चाहती हैं आप। मुझे मात्र इतना ही वर्दान दीजें कि जब तक ये संसार रहें मेरे तन में प्रान रहें। मैं सदैव, स्वामी, श्री विश्नु देव की सेवा करती रहूं और उनके रिदय में सदैव मेरा ही बास रहें। पथास्तु। आपकी क्रिपा के लिए धनेवाद प्रभू। परंतु प्रभू। मैं सहस्त्रो वर्षो तक आपकी तब करने में समर्थ रहीं। किन्थो एक साधारन नारी कैसे इतना तब कर सकती है। कलियूग में तो मनुश्य अलपायू होते हैं। तब वो कैसे आपकी क्रिपा प्राप्त कर सकेंगे। प्रभू। कुछ ऐसा विधान कीजिए। कि कलियूग में भी मनुश्य आपकी क्रिपा सहचता से प्राप्त कर सके। देवी लक्ष्मी। आपने जो इस अगनी में अपने पवित्र अंगों की अहुतिय दी हैं। वो व्यर्थ नहीं जाएंगी। देवी आपने जो बलिदान दिया है उसका सुफर्व। अब सबस्त संसार को भी प्राप्त होगा। आपके पवित्र अंगों की आहुतियों से उत्पन ये पवित्र व्रिक्ष बेल व्रिक्ष क्यलाएगा। इसके बेल पत्रों को अपसे जो भी शिबलिंग पर चड़ाएगा। उसे आपके तब के समान ही पुर्णे की प्राप्ती होगी। इस प्रकार तक से लेकर अब तक कोई भी शिब पूजा बिना बेल पत्र अर्बित की पूर्ण नहीं होती। तब तो मैं लोटते समय उसी मार्ग से जाऊंगा जहां पर ये व्रिक्ष है वहीं से मैं बेल पत्र एकत्र करूंगा। बोवरिक्ष तुम्हें कैलाश छेत्र के घने वन में मिलेगा हनुमार। किन्तु स्मरण रहे धगवान को अर्बित करने के लिए जो बेल पत्र तुम चिनो। पुद्चीन, पत्र, सुन्दर एवं बेना छेत्र के होना चाहिए। माता, किन्तु तीन पत्र वाला है क्यों। खनुमार, ये समस्त स्रिष्टी, रजोगुण, सतोगुण, एवं तमोगुण के आधार पर रचित हुई है। रजोगुणत्वारा, प्रहम देव प्रिस्टी रश्ते, सतोगुणत्वारा, विश्टुदेव स्रिष्टी का संचालन करते हैं। एवं स्रिदेव का प्रतीक माने गए हैं किन्तु ये भी स्मरण रखना कि सूर्यास्त के पश्चार बेलपत्रों को नहीं तोड़ा जाता है अवश्य माता मैं स्मरण रखूंगा और ये भी स्मरण रखना हनुमान कि तुम किसी भी मार्ग से जाओ कितनी भी बादा आए किन्तु आत्मलिंग को धरा पर मत रखना अन्यथा ये वहीं स्थापित हो जाएगा मैं स्मरण रखूंगा प्रभू अब आपका ये पुज्य आत्मलिंग प्रभू श्री राम के नेत्नों के समक्षी स्थापित होगा प्रभू मुझे आज्या दीजिये प्रणाम प्रभू प्रणाम माता अब तक हनुमान को आ जाना चाहिए था किन्तु मुहूट तो कल प्रातः तक का है इसलिए कोई चिंता करने के आवश्यक्ता नहीं है समय शेश है अभी बस उत्र हनुमान के समक्ष कोई बाधा ना आजए वो रहा बेल व्रिक्ष तीन पत्र वाला बेल पत्र ये रहा हनुमान मरें रहे सुर्यास्ट के पश्चात बेल पत्रों को नहीं तोड़ा जाता है अब मैं बेल पत्र तो तोड़ ही नहीं सकता सुर्यादेव तो अस्त हो गए मैंने माता पार्वती के तब से उत्पन इसे व्रिक्ष से पत्र लेने का वचन दिया था माता को मैं क्या करूँ हम प्राता तक मैं यहीं रुकता हूँ सुर्यादेव की प्रधम किरन पढ़ते ही मैं बेल पत्र एकत्रित करके शिग्र अतिशिग्र प्रभू के पास पहुँच जाऊंगा कठिन तो है किन्तु मैं संभव कर लूँगा भोले बाबा के आत्म लिंक को मैं धरा पर भी तो नहीं रख सकता सुर्यादेव तो उदित हो रहे हैं अब इनकी प्रधम किरन पढ़ते ही मैं बेल पत्र एकत्रित कर लूँगा ये तो पिपी लिकाए हैं जो पत्रों को खा रही है भगवान को अर्बित करने के लिए जो बेल पत्र तुम चिलो पुस्तीन, पत्र, सुन्दर, एवं बिनाचित्र के होना चाहिए ये तो सभी पत्र छिद्रत दिखाई दे रहे हैं क्या करूँ? हाँ, वो पत्र खंडित नहीं है पिपली काएं तो इन पत्रों पर भी आ रही है सुर्य देव भी उपर चड़ाए हैं अब तो बहुत ही कम समय शेश है पत्र भी लेना है किन्तु उसके पूर्व कुछ भी करके इन पिपलिकाओं को बिना क्षती पहुँचाए यहां से हटाना होगा प्रभू, हमने बहुत ढूंडा हमें बेल पत्र कही भी प्राप्त नहीं हुआ प्रभू, नल और नील को दूसरी दिशा में भेजा है बेल पत्र लाने के लिए कदाचित वो समय रहते बेल पत्र ले आए ना तो बेल पत्र मिल रहे हैं और ना ही हनुमान अभी तक आत्म लिंग लेकर लोट पाए है मोहर्त भी निकला जा रहा है अब अधिक समय शेश भी नहीं है अब तक तो मुझे यहां से प्रस्थान कर जाना चाहिए था किन्तु बेल पत्र लेना भी तो आवशक है प्रभु कोई तो उपाए होगा ये मधु ये युक्ति कार्य कर रही है शीग्र हटो पिपली काओं हनमान को शीग्र ही प्रभु श्री राम के पास पहुँचना है सुरियोध्य तो कपका हो चुका है किन्तु हनमान के आने का कोई संकेत दिखाई नहीं दे रहा पूजा की सारी विवस्था तो पूर्ण हो चुकी है बस बेल पत्र नहीं मिल पाए अभी तक हनमान को विलम हुआ तो मुहर्थ निकल जाएगा कैसे पूजा होगी और कैसे हम अयोध्या जाएंगे भाईया मेरे विचार से हमें हनमान की प्रतीक्षा करने के स्थान पर किसी और विकल्ब के विशय में सोचना चाहिए वामी, क्योंना मुहर्थ निकलने से पुर्ख पार्थिव शिवलिंक का निर्मान करके पूजा प्रारंग करते भगवान तो कन-कन में है और भगवान तो अपने भक्त की भक्ती एवंग श्रद्धा को ही देखते है हो सकता है नल एवंग नील भी तब तक बेलपास्टर लेकर लॉट आए इत्हन माना शिवलिंग लावें उत्लिंग पार्थिव राम बनावें जला भिशेट की ये अवध बिहारी इतने में हनुमत भी पधारी राम सिया राम सिया राम जै हनुमार कपिस्त अब्ध जै सोचिय चम्भित प्रभुराखी विश्वास ना किंचित पवन्तने मन में अकुलाए लोचन में अश्रू भर आए मेरी प्रतेक्षा क्यों नहीं की प्रभु ने क्या उन्हें मुझ पर विश्वास नहीं रहा कैसा दुरभाग ये है ये अनुमार आ गए ऐसी स्थब दुदासी का भाव मैंने हनुमान के मुपपर आज पहली बार देखा है प्रणाम प्रभु प्रणाम माता क्या इतना विलंब हो गया आपके हनुमान को प्रभु क्या आप स्वैम पार्थिव शिवलिंग बनाकर पूजा आरंभ कर दिये आपका हनुमान आपके इस कारे में पूर्ण तह असफल हो गया धिकार है मुझे धिकार है मित्र हनुमान हम सबने आपकी बहुत प्रतिक्षा की परंतु पूजा का मूर्थ पीता जा रहा था इसलिए प्रभू ने पार्थिव शिवलिंग का निर्मार कर प्रभू की पूजा प्रारंभ की रिदेश छोटा मत करो हनुमान मुझे तो वही आत्मलिंग अधिक प्रिये है जो तुम लेकर आये हो और फिर तुम बेल पत्र भी तो लाये हो जो हमें यहां कहीं प्राप नहीं हो सके प्रभू यदि ये सत्य है मेरे द्वारा लाया गया आत्मलिंग अधिक प्रिये है तो आप इसी आत्मलिंग से अपनी पूजा संपन कीजी हनुमान जिस पार्थिव शिवलिंग का स्वयम अभिशेक कर चुके है प्रभू पूजा विदी को प्रारंब कर चुके है अब तो इसी पूजा से इस विदी को की संपन करना होगा ग्यात है मुझे लक्षमण भाया परंतु आज वो हो गया जिसकी मैं कलपना भी नहीं कर सकता राम काज में असफल हो गया मैं ये कैसे स्विकार कर सकता हूँ मैं इसलिए आज ये भक्त अपने प्रभू से अनुरोत करता है मेरी भेट को स्विकार करना ही होगा इन्हें और प्रभू यदि आप मेरे इस अनुरोत का मान नहीं रखना चाहते तो मेरे द्वारा लाए गये इस आत्म लिंक का भी यहां कोई महत्व नहीं तब तो यही उत्तम रहेगा कि मैं अभी जाकर प्रभू महादेव को उनका आत्म लिंग लोटा दूँ मैं जाकर भी हनुमान का यह अनुरोत स्विकार नहीं कर सकता कम से कम मैं प्रभू के इतने काम तो आ सका कि उनकी पूजा के लिए बेल पत्र ला सका ये लिजे प्रभू प्रभू के लिए प्रभू प्रणाम भोले बाबा प्रणाम फ्रभू कल्यार होसी अनुमान तुम्हारे विलम और प्रभू श्री राम के द्वारा यहां पार्थिव शिवलिंग को बनाने के पीछे भी एक बहुत बड़ा उदेश्य है प्रभू भक्त की विफलता के पीछे भला क्या उदेश्य हो सकता है प्रभू भक्त की विफलता के पीछे भला क्या उदेश्य हो सकता है प्रभू और भगवान दोनों के हाथो दो प्रिथकलेंग एक साथ स्थापित होने का उदेश्य है हनुमान इसलिए तुम विफल नहीं तफल गुए हो भक्त प्रभू की भक्ती तो करता ही है पर अपने प्रभू से भट करने का दिखार भी रखता है इसलिए आज यहां भक्त और भगवान दोनों ही लिंग स्थापित करेंगे भगवान द्वारा स्थापित लिंग को जगत राम लिंगम पुकारेगा और भक्त द्वारा स्थापित विश्व लिंगम कहलाएगा आग से यह स्थान रामेशुरम के नाम से परिचित होगा मैं घोशना करता कि जो भी यहाँ पूजा के लिए आएगा वो मेरे द्वारा स्थापित पार्थिव शिबलिंग से फुर्व हनुमान के द्वारा लाए आत्मलिंग का अभिशेख करेगा इस पुन्य तीर्ट स्थल पर ऐसे पूजा करने वालों के समस्त दुखों और पात्पों का नाश होगा हर हर महादेव हर हर महादेव हर हर महादेव चैश्री राम श्रीशिवशंकर श्रीरघुराई हनुमत पर आसिसवर साई आत्मलिंग स्थापन का जा प्रभु निर्देशा का पीश में साजा राम सिया राम सिया राम जै हनुमाद ये गाथा महादेव हनुमत की रुचिकर लीला राम भगत की प्रभु पुजा संपन्न हो गई अब हमें प्रस्थान करना चाहिए हाँ स्वामी अब हमें तनिक भी विलम नहीं करना चाहिए क्योंकि आपके ही समान आपके अनुच भरत भाया भी रघुकुल रीती सदा चली आई प्राण जाय पर वचर न जाई युप्ति का पालन अपने प्राण देखर भी करेंगे एश्वर की प्रत्यक लीला में जन कल्यान चुपा होता है आवशक्ता है बस इसे समझने की